Hello students, आज की इस वीडियो में हम 8 का NCRT Math की Exercise 2.3 करेंगे 2.3 equation में हमारा जो second chapter है वो है linear equation in one variable तो इसकी equation को हम solve करेंगे जब दोनों side ही हमारे x की value दियो तो कैसे हमें answer निकालना है कैसे हमें equations को solve करना है वीडियो को end तब देखिए topic को clearly समझने के लिए और अगर आपको मेरा way अच्छा लगे बढ़ाने का तरीका अच्छा लगे तो वीडियो को like, subscribe and ज़्यादा से ज़्यादा share के जिएगा देखिए हमारी exercise का first question है 3x equal to 2x plus 18 और हमें value find out करनी है x3 तो देखिए दोनो side x variable है आपको क्या करना है? x side variable को लेके आने हैं तो देखिए इधर equal की इधर plus का sign है इधर आओगे लो minus का sign और इधर 18 डागया 3 minus 2x, 3x minus 2x क्या जाएगा x equal to 18 यह आपका answer आगया first question का कि x equal to 18 इसे दरा से बाकी questions करते हैं हमारा exercise का second question है 5t minus 3 equal to 3t minus 5 आप क्या कीजिए variable वाले x side लिए यह यह plus का है यह minus का आजाएगा और constant values यह minus का 5 है equal की इधर minus का 3 है इधर जाएगा तो plus का 3 5t minus 3t, 2t देखिए minus plus minus sign किसका आएगा जो बड़े के आगये होगा बड़ा के हमारा 5 5 मेंसे 3 गए 2 यहाँ 2 हमारा multiply है equal की इधर जाएगा तो divide में 2 1 जा 2, 2 1 जा 2 तो t का answer क्या आगया minus 1 ठीक है इगे हमारा second question अब हम अगरा third question करते हैं देखिए हमारा third question है third question है 5x plus 9 equal to 5 plus 3x यह हमारा third question दिया हुए तो देखिए इसे x variable वाले एक साथ लिए यह 5x minus 3x equal to 5 plus का 9 है यहाँ जाएगा तो minus का 9 5x minus 3x 2x and minus 4 आजाएगा यहां x के साथ multiply में 2 इदर जाएगा तो divide में हो जाएगा 2 बंचा 2 2 तो जा 4 x की value क्या आगई minus 2 यह हमारा क्या हो जाएगा answer अब हम अपना अगला question करेंगे हमारा फोर्थ कोशन है 4z plus 3 equal to 6 plus 2z आप z वाली values एक साथ ले आएए और constant value एक साथ लेके जाएए 4z minus 2z 2z 6 minus 3 3 यहाँ 2 multiply में इधर जाएगा तो divide का यह cut नहीं हो सकते किसी से भी तो यह क्या हो गया हमारा फोर्थ कोशन का answer इसी तरह से हम अपना फिफ्थ कोशन देखेंगे देखिए हमारा फिफ्थ कोशन है हमारा फिफ्थ कोशन है 2x minus 1 14 minus x यह हमारा फिफ्थ कोशन है x valuable वाले एक साथ लाइए यह minus का x से equal के इधर आएगा plus का x यह minus का 1 है equal के उदर जाएगा plus का 1 3x equal to 15 x की value यह 3 multiply में equal के इधर जाएगा तो divide में 3 5 जा 15 x की value के आई 5 यह हमारे फिफ्थ कोशन का आंसर आगया आप देख रहे होंगे बहुत ही easy question है friends आपको अगर वीडियो पसंद आए तो please subscribe हो आप जितने जादा share कर सकते हैं उतने जादा share कीजिए next question है हमारा 8x plus 4 8x plus 4 equal to 3 x minus 1 plus 7 यह हमारा 6 question है तो देखिए हम पहले यहाँ braces open करेंगे 8x plus 4 3 की x के साथ multiply करेंगे तो 3x minus का sign लगाएंगे 3 की 1 की साथ multiply करेंगे तो 3 और 7 as it is अब आप constant variable को एक साइड ले जाएं और x variable को एक साइड ले जाएं 8x यहाँ plus का 3x था यहाँ minus का हो गया minus 3 plus 7 यहाँ plus का 4 है equal की दर जाएगा तो minus का 4 8 minus 3 5x minus 3 minus 4 minus 7 plus 7 यहाँ पर क्या आगे आपका 0 यहाँ 5 आपका multiply में equal की दर जाएगा तो divide में तो यह क्या जाएगा हमारा 0 तो answer के आगे हमारा x की value 0 आगे हमारी देखिए अब हमारा 7th question x equal to 4 by 5 x plus 10 तो देखिए यहाँ 5 हमारा divide में equal की इदर जाएगा तो multiply में हो जाएगा यहाँ हमारा 4 बचा इसे हम as it is लिख देंगे ठीक है अब आप इसको bracket को open कर लीजिए 4x plus 40 variable वाली values इसका है ले आईए 5x minus 4x x equal to 40 तो यह हमारा क्या आगया 7th question का answer आचुका है अब हम 8th question की दरफ बढ़ रहे है देखिए अपना 8th question है हमारा 8th question है 2x by 3 plus 1 equal to 7x by 15 plus 3 तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे LCM ले लेंगे दोनों side है आपने 3 LCM लिया यह आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं variable वाली value एक side लिया यह पहले और without variable वाली value एक side लेजिए अब इनका LCM ले लो 3 और 15 का जब आप LCM लेंगे तो answer आएगा 15 3 5 जा 15 5 पे गया तो 5 तो जा 10x minus 7x 3 minus 1 2 देखिए यहाँ 15 हमारा divide में equal के इदर जाएगा तो multiply में क्या हो जाएगा 30 10x minus 7x 3x equal to 30 यहाँ तरी हमारा multiply में equal के इदर जाएगा तो divide में तो क्या value आजाएगी 10 तो हमारा क्या answer आगया x equal to 10 ठीके student किलियर हुआ कि यह value कैसे आई अब हम अपना अगला question करते हैं देखिए 9th question है हमारा 9th question है हमारा 2y plus 5 by 3 2y plus 5 by 3 equal to 26 by 3 minus y यह हमारा question है इसमें में आप पहले question के जैसे valuable वाली values एक साइड ले जाएगे और without variable की value एक साइड लेके लेज़े 2y plus y 3y यहाँ दोनों same value है तो LCM हमारा 3 आजाएगा 26 minus 5 क्या होगे हमारा 26 minus 5 21 by 3 यहाँ क्या है हमारा 3 बंजा 3 3 7 बंजा 21 क्या होगे यह वाई 7 यहाँ multiply में हमारा 3 equal के इदर जाएगा तो divide में दोनों cut में होते इसलिए यह हमारा क्या जाएगा answer ठीके student 9th question आपको समझ में आया अगला question देखते है last question इस exercise का I hope आपको समझ आ रहे होगे questions 3M equal to 5M minus 8 by 5 ठीक है अब आप variable वाली values इदर ले आएए without variable वाली हम equal के इदर ही रखते है minus 2M देखिए दोनों साइड minus है तो हम इनको cut कर देते हैं cancel कर देंगे आप यहाँ पर देखिए 2 multiply में है equal के इदर जाएगा तो divide में तो divide में यहाँ 5 के साथ multiply हो जाएगा 2 1 जा 2 2 4 जा 8 M की value के आ गई 4 by 5 students यहाँ अमारे exercise NCRT math की 2.3 finish होती है I hope आपको clearly निस समझ में आ गई हो अगर आपको कोई भी doubt है तो आप मुझे comment करके बताइए धन्यवाद